हेलो एवरीवन, आज मैं एक ऐसा aloo tikki बनाऊँगी जिसे कई तरीके से सर्व किया जा सकता है, जो खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो बस उसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने आलू को पहले से ही बॉयल करके ले लिया है और इसे छील भी लिया है और ये ठंडा भी हो चुका है। तो इसे हम अब मैश कर लेते हैं। तो इसे अच्छी तरह से मैश करने के बाद हम इसका tikki बनाएँगे, लेकिन उससे पहले इसमें हम और भी कुछ इंग्रेडिएंट्स डालेंगे। तो इसे हम मैश कर लेते हैं अच्छी तरह से ताकि इसमें गुठलियाँ ना रह जाए, मतलब खड़ा खड़ा ना रह जाए। तो इसलिए इसे अच्छी तरह से हम मैश कर लेते हैं। और अब इसमें डाल लेंगे हम, मैंने पोहे को पहले से ही धुल के और इसे भिगो के ले लिया है, तो इसे भी हम इसमें इसको यूज करेंगे। तो इसे भी हम अच्छी तरह से आलू के साथ मैश कर लेते हैं, अच्छी तरह से मिला लेंगे, जिससे tikki हमारी और भी बढ़िया बन के तैयार होगा। और अब डाल लेते हैं इसमें कुछ मसाले। तो यहाँ हमने लिया है दो चम्मच आलू दम मसाला है, तो इसे हम ले लेते हैं। ये दो चम्मच हमने लिया है, तो इसे भी हम डालेंगे इसमें। साथ ही एक चम्मच जीरा डालेंगे इसमें और डाल लेते हैं एक चम्मच गरम मसाला। गरम मसाला के जगह आप चाट मसाले का भी यूज कर सकते हैं, पर गरम मसाला और चाट मसाला डाल के बनाइए तो और भी अच्छा बनकर तैयार होता है। साथ ही हम हल्दी पाउडर थोड़ा सा डाल लेते हैं और कुटा हुआ लाल मिर्च। और अब डाल लेते हैं स्वाद अनुसार नमक इसमें। स्वाद अनुसार नमक ले लेते हैं और इन सभी चीज़ों को हम मिला लेते हैं आलू के साथ। उससे पहले हम डाल लेते हैं कटा हुआ अदरक, बारीक कटा हुआ अदरक डाल लेंगे। थोड़ा सा प्याज है, दो प्याज है मीडियम साइज़ का, उसे हमने कट करके लिया है, तो उसे भी हम डाल देते हैं। साथ ही पुदीने का पत्ता है, धनिया या पुदीने का पत्ता कुछ भी डालिए, अच्छा फ्लेवर देगा। और डाल लेते हैं हरी मिर्च, मिर्च अपने पसंद के हिसाब से डालिए, कम या ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही लहसुन है बारीक कटा हुआ, उसे भी हम इसमें डालेंगे। तो और इन सभी चीज़ों को हम मिला लेते हैं अच्छी तरह से। अच्छी तरह से मिलाने के बाद हम इसका tikki बना लेंगे। तो tikki की साइज़ आप अपने पसंद के हिसाब से बनाइए। मैं थोड़ा बड़े साइज़ का tikki बना रही हूँ। तो इस तरह से हमें tikki तैयार कर लेना है। और हथेली में ऑयल लगाकर ही tikki तैयार कर लीजिए, जिससे चिपकेगा नहीं हाथों पे।
तो इस तरह से हमें टिक्की तैयार कर लेना है। साइड का किनारे का भी बढ़िया से इसका बराबर होना चाहिए, क्रेक नहीं होना चाहिए टिक्की में। अगर क्रेक रहेगा तो निकलने लगेगा साइड से तलते समय। तो इस तरह से हमने टिक्की तैयार कर लिया है और अब इसे हम क्या करते हैं, एक तरफ़ रखते हैं और एक बाउल लेते हैं, उसमें हम डाल लेते हैं गेहूँ का आटा है ये। तो तीन से चार चम्मच गेहूँ का आटा लेके इसका हम एक घोल तैयार करेंगे। और इसमें हम डाल लेते हैं कलौंजी है थोड़ा सा थोड़ा सा हमने अजवाइन लिया है और एक चम्मच के लगभग सफ़ेद तिल है तो हम इसे भी डालेंगे। इससे टिक्की में फ्लेवर अच्छा आएगा। और अब डाल लेते हैं अरारोट पाउडर तो दो से तीन चम्मच हम इसमें अरारोट पाउडर भी डालेंगे। ये टिक्की को ऊपर से बाइंड, बाइंडिंग का काम करेगा ताकि तलते समय टिक्की फैलेगा नहीं। तो इसलिए हमें ये घोल तैयार करना है। इसमें डाल लेते हैं स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक हमने डाला है और अब डाल लेते हैं कुटा हुआ मिर्च। और इसका एक घोल तैयार कर लेंगे। बहुत पतला घोल नहीं बनाना है, एक गाढ़ा सा घोल बनाना है। इसे मिला लेते हैं अभी। मिलाने के बाद हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी करके हम इसका घोल तैयार करेंगे। तो थोड़ा सा पानी डाल लेते हैं इसमें। और इस तरह से चम्मच चलाते हुए बराबर हमें घोल तैयार कर लेना है ताकि इसमें गुठलियाँ ना पड़े। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालकर ही हम इसका घोल तैयार करेंगे। तो हमने घोल तैयार कर लिया है। तो बिल्कुल इसी तरह से घोल हमें तैयार कर लेना है, बहुत ना पतला हो ना बहुत गाढ़ा हो। और अब चलते हैं इसे तलने के लिए। तो तलने के लिए हमने गैस पे पैन रख दिया है और उसमें पहले से ही मेरे तेल था तो इसे गर्म हम कर लेते हैं। जैसे ही गर्म होगा गैस के फ्लेम को हम लो रख कर ही पहले इसमें टिक्की डालेंगे तलने के लिए। तो तेल गर्म हो चुका है और अब इसमें हम टिक्कियों को डालते हैं डीप करके। जो जो हमने घोल तैयार किया है उसमें पहले हमें डीप कर लेना है टिक्की को और इस तरह से हमें तलना है टिक्की को। एक एक करके हमें सारे डाल लेने हैं घोल में डीप करने के बाद। और इस तरह से हमें गोल्डन ब्राउन होने तक इन्हें डीप फ्राई कर लेना है।
तो इस तरह से हमने चार टिक्कियाँ इसमें अभी डाली हैं, इससे ज़्यादा अभी इसमें नहीं डालेंगे। और इसको हम जब एक साइड पूरी तरह से सिक जाए, अच्छी तरह से पक जाए, तभी हम दूसरे साइड में इसे उल्टेंगे। और ऊपर से हम तेल इसके ऊपर डाल देते हैं ताकि ये भी ऊपर से अच्छी तरह से सिक जाए। तो इस तरह से अपने पलटे से हम तेल को ऊपर डालते रहेंगे ताकि ऊपर के हिस्से का भी अच्छी तरह से सिक जाए टिक्की। और अब इसे हम उलट देते हैं। तो इस तरह से करते हुए हमें टिक्कियों को सेक लेना है। अभी ऊपर का हिस्सा थोड़ा सा सॉफ्ट है तो इसलिए हमें तेल डालकर ऊपर से थोड़ा सा टाइट कर लेना है ताकि उलटते समय ये लगे नहीं। और इस तरह से जब थोड़ा सा सिक जाए तब हम इसे उलट देंगे दूसरे साइड में। और जब अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो जाए तब हम इसे निकाल लेते हैं एक प्लेट में। और ये टिक्की खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है और इसे किसी भी चीज़ के साथ सर्व करिए, जैसे आप टिक्की चाट बना रहे हों तो छोले के साथ इसे सर्व करिए, या आप बर्गर बना रहे हो तो उस, उसमें भी ये लगा सकते हैं, उसके साथ भी इसे बना के मतलब खाया जा सकता है, बहुत अच्छा लगता है। या ऐसे ही केवल चटनी के साथ सर्व करिए, चाय कॉफ़ी के साथ तो बढ़िया लगता है। तो ये टिक्की हर चीज़ में परफेक्ट बैठेगा, खाने में बहुत ही अच्छा लगता है और टेस्टी तो बहुत ही होता है। तो इस तरह से मैं अक्सर बना लेती हूँ जब भी मन करता है तो, और बनाना भी बहुत ही आसान होता है। तो इस तरह से सेकने के बाद हम सभी टिक्कियों को उलट पुलट करके गोल्डन ब्राउन कर लेते हैं। और जब अच्छी तरह से ये लाल हो जाएगा तब हम इसे निकाल लेते हैं। तो लाल होना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि तभी ये Crispy लगेगा टिक्की। तो बस इसी तरह से हमें इसको अच्छी तरह से दोनों तरफ से लाल कर लेना है, अच्छी तरह से सेक लेना है। और जब अच्छी तरह से सिक जाए तब हम इसे निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं टिक्कियाँ हमारी लाल हो चुकी हैं, तो हम इसे निकाल ले रहे हैं अब। और गैस को हम ऑफ कर देंगे क्योंकि ये सिक चुका है, हमारे दोनों बैच में टिक्की तैयार हुई है। तो गैस को हम ऑफ कर दिया है हमने और हमने प्लेट में ले लिया है।
सारे टिक्कियों को। तो आप देख सकते हैं बहुत ही देखने में Crispy और अच्छा लग रहा है। इसे हम चटनी के साथ सर्व करेंगे। आप चाहे तो इसे छोले के साथ सर्व करिए, बहुत अच्छा लगता है ये। छोले के साथ, खट्टी मीठी चटनी के साथ इसे सर्व करिए। अंदर से सॉफ्ट होता है, ऊपर से Crispy होता है, खाने में बहुत ही बढ़िया लगता है। तो फ्रेंड्स, आप भी इसी तरह से बनाइए और इसे सर्व करिए। और चैनल पे हमारे नए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस करिए। और मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए डिश और रेसिपी के साथ। तब तक के लिए good bye and take care.